जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Avatar study 7054 में। मैं पाल प्रवीण आज के वीडियो में बात करेंगे रीजनिंग। रीजनिंग के टॉप चार क्वेश्चन कवर करेंगे जो कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें। रीजनिंग के इन सवालों को बहुत ही आसान ट्रिक के माध्यम से समझेंगे, तो आप सभी लोग वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से। आज का पहला प्रश्न है, एक चींटी तीन मीटर चलती है और फिर ती चार मीटर ऊंचे एक वृक्ष पर चढ़ती है, अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है? साथियों, इस सवाल में पूछा गया है कि एक चींटी तीन मीटर चलती है, ठीक है। एक चींटी मान लीजिए वह कहाँ से चलती है, एक चींटी यहाँ से चलती है, ठीक है। कितना चलती है ये? तीन मीटर चलती है। फिर चार मीटर ऊंचे एक वृक्ष पर चढ़ती है। यहाँ से मान लेते हैं ये वृक्ष है जिसकी ऊंचाई क्या है, चार मीटर इस वृक्ष की ऊंचाई है। अब पूछा गया है सवाल में अपने मूल स्थान से वह कितनी दूरी पर है, ठीक है। इस सवाल को दोनों मेथड से हम सॉल्व करेंगे, लॉन्ग और शॉर्ट, तो वीडियो को पूरा जरूर देखें। पूछा गया है कि वह अपने मूल स्थान से कितनी दूरी पर है। साथियों, यानी हमसे यह दूरी पूछी गई है कि वह अपने मूल स्थान से कितनी दूरी पर है। अब साथियों क्या हो जाता है, ये नीचे वाला तो आधार हो जाता है, ये लंब हो जाता है और ये क्या हो जाता है, ये कर्ण हो जाता है, ठीक है। तो इतना तो आपके समझ आ गया होगा। अब क्या करते हैं साथियों, इनको सॉल्व करने के लिए पाइथागोरस जो परिमेय होती है उसको सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चार का क्या करेंगे, चार का स्क्वायर करेंगे, ठीक है। फिर क्या करेंगे, तीन का स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सोलह और प्लस नौ कितना हो जाता है, ये हो जाता है पच्चीस। यानी कर्ण का मान कितना आ जाएगा, पच्चीस। पच्चीस का वर्ग कितना होता है साथियों, ये होता है पाँच होता है, ठीक है। कितना, पाँच। अतः इसका जो राइट आंसर आ जाएगा क्या आ जाएगा, पाँच मीटर। चींटी अपने मूल स्थान से कितनी दूरी पर है, तो चींटी अपने मूल स्थान से पाँच मीटर दूरी पर स्थित है। अब साथियों इसको अगर शॉर्ट तरीके से हम समझे तो कैसे करेंगे, बहुत ही इजी। अगर आपको पसंद आया हो, ठीक है, तो इसी तरह हम शॉर्ट भी बता रहे हैं आपको। तो देखिएगा, अब कहता है तीन मीटर चींटी चढ़ती है, चलती है आगे और फिर चार मीटर ऊंचे जाती है, ऊपर वृक्ष पर चढ़ती है। तीन मीटर चढ़ी और चार मीटर क्या हुआ, ये वृक्ष पर चढ़ गई। तो हम इसको सॉल्व करेंगे, चार का करेंगे सोलह और इसका वर्ग करेंगे तीन, नौ, तीन का कितना आ जाएगा नौ बराबर पच्चीस, और पच्चीस का वर्गमूल कितना होता है पाँच। हमारा राइट आंसर हो जाएगा पाँच मीटर। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला ऑप्शन है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। साथियों यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ प्रश्नवाचक चिन्ह है, ठीक है, यहाँ पर दो नहीं है, यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह है। आपसे पूछा गया है एक श्रृंखला श्रृंखला दी गई है तीन पाँच छः बारह बारह और प्रश्नवाचक चिन्ह है चौबीस छब्बीस। यहाँ पर आपसे पूछा गया कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो साथियों इस सवाल को बहुत ही अच्छे तरीके से हम सॉल्व करेंगे, तो वीडियो के बाद शेयर कर देंगे और सभी लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेंगे। सबसे पहले अगर हम देखते हैं यहाँ पर ज़्यादा संख्याओं का, ज़्यादा नंबरों का अंतर नहीं है, तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर तीन करेंगे पाँच दो का अंतर आता है, पाँच में छः एक का अंतर हमारा इस तरह से नहीं बनेगा, तो एक संख्या को हम गैप देकर करेंगे। कैसे साथियों, तीन करें, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, अगर चौबीस दूना अगर आगे जो संख्या आएगी वह कितनी होगी, अड़तालीस, लेकिन हमसे ये संख्या नहीं पूछी गई है। अब यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर पाँच दूनी अगर दस करेंगे नहीं आएगा, यानी पाँच में सात जोड़ेंगे बारह आ जाएगा, बारह में सात जोड़ेंगे साथियों कितना आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा, और उन्नीस में सात जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, छब्बीस आ जाएगा। तो साथियों प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर जो नंबर आएगा वह कितना होगा साथियों, उन्नीस होगा। कितना होगा, उन्नीस। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, देखिएगा एक बार फिर से रिपीट करते हैं। यहाँ पर क्या है, प्रश्नवाचक चिन्ह। अब साथियों तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, ठीक है, आगे जो भी नंबर रहेगा वो आएगा। अब यहाँ पाँच में सात जोड़ेंगे बारह आ जाएगा, बारह में सात जोड़ेंगे उन्नीस आ जाएगा, और उन्नीस में साथियों सात जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, छब्बीस आ जाएगा। तो इसी तरह प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कितना आएगा साथियों, उन्नीस आएगा। अब बात करते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, नीचे दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगा। आपसे पूछा गया है कि एक नीचे श्रृंखला दी गई, यहाँ पर आपको नंबर दिख रहे होंगे इस तरह से, और ये क्या होगा, इसमें अगली संख्या पूछी गई है कि अगली संख्या क्या होगी। तो सबसे पहले हम पहले वाले पॉइंट को देखते हैं। पहले में अट्ठावन, छियानवे, चौवन, तेईस, सात है। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसमें क्या किया गया, इसमें पाँच को क्या कर दिया गया, कट कर दिया गया और बाकी पूरा नंबर यहाँ पर लिख दिया गया, सिर्फ यानी फर्स्ट वाले नंबर को हटाकर पूरा नंबर लिख दिया गया, ठीक है। अब इसमें देखते हैं तीसरे वाले में क्या किया गया है। इसमें क्या किया गया है, इसमें फर्स्ट वाला नंबर तो सेम जगह पर है, लेकिन यहाँ पे जो लास्ट वाला नंबर है इसको हटाकर इसको सेम लिख दिया गया है। अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, इसमें क्या करेंगे देखिएगा। अब देखिएगा लास्ट वाले नंबर में क्या आ रहा है। लास्ट वाले नंबर में साथियों यहाँ पर क्या हुआ, आठ गायब कर दिया, सेम नंबर लिख दिया इस तरह से। अब इसमें क्या होगा, इसमें क्या इन्होंने किया, इसमें फर्स्ट वाला नंबर क्या हो गया, फिर गायब कर देंगे, यहाँ पर पैंसठ बयालीस तीन, तो यहाँ पर नंबर जो हमारा आएगा right answer option number B, यहाँ पर आ जाएगा पैंसठ बयालीस और तीन हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं। अगला प्रश्न है डायग्राम का। तो डायग्राम में साथियों देखिएगा, कमल फूल गुलाब, यानी कमल है, फूल है और गुलाब, इन तीनों को साथियों डायग्राम के हिसाब से बताना है कि क्या है। अब फूल की बात करें तो फूल तो साथियों कमल का भी होता है और गुलाब का भी होता है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर, सबसे पहले हम फूल का यूं डायग्राम बना लेंगे। अब क्या होता है फूल में, फूल में गुलाब का भी क्या होता है, फूल होता है और कमल का भी फूल होता है। तो फूल में साथियों दोनों आ जाएंगे, हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। ये हमारा कैसा हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। आशा करते हैं कि आप सभी लोगों को वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथियों जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।